T20 world cup का सुपर ट्वेल्व का आज पहला मैच खेला गया Australia वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच। Australia ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग करने का निर्णय लिया और न्यूजीलैंड की टीम को पहले खेलने के लिए आमंत्रित किया। Australia का टॉस जीतना उनके फेवर में नहीं रहा। न्यूजीलैंड ने पहले खेलते हुए 20 ओवरों में तीन विकेट पे 200 रन का बहुत बड़ा लक्ष्य जो है Australia के सामने रख दिया और शुरुआत से ही न्यूजीलैंड की टीम भारी दिखी Australia पे। मेलबर्न के ग्राउंड में ये मैच खेला गया। Australia को अपने पहले विकेट के लिए बहुत मशक्क़त करनी पड़ी और न्यूजीलैंड का पहला विकेट छप्पन रन पे गिरा। उसके बाद न्यूजीलैंड ने अपनी पारी को बहुत अच्छे से संभाला। न्यूजीलैंड की तरफ से कॉनवे विकेट कीपर ने अट्ठावन बॉलों में बयानबे रन की नाबाद पारी खेली। इस पारी में उन्होंने सात चौके दो छक्के की पारी खेली। उसके अलावा विल्सन ने तेईस रन, एल एलन ने बयालीस रन, फिलिप्स ने बारह रन और निसम ने छब्बीस रन बनाए। Australia की तरफ से एकमात्र गेंदबाज हैजलवुड ने चार ओवर में इकतालीस रन देके दो विकेट लिए। उसके अलावा जैम्पा ने एक विकेट और कोई भी ऐसा गेंदबाज नहीं रहा जिसने एक सिंगल विकेट भी यहां पे लिया हो। न्यूजीलैंड ने 20 ओवर खेल के तीन विकेटों में 200 रन का बहुत बड़ा लक्ष्य Australia के सामने रखा और Australia की टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही। Australia ने यहाँ पे पाँच रनों के अंदर ही अपना पहला विकेट, तीस रन पे दो विकेट और चौंतीस रन पे तीन, पचास रन पे चार और अड़सठ रन पे पाँच विकेट खो दिए। Australia की शुरुआत अच्छी नहीं। Australia का की तरफ से वार्नर ने पाँच रन, फिंच ने तेरह, Mitchell Marsh ने सोलह, मैक्सवेल ने अट्ठाईस, Stoinis ने सात, Tim David ने ग्यारह रन और वेड ने दो रन बनाए। Australia की पूरी टीम 20 ओवर भी नहीं खेल पाई। 17 ओवर में 111 रन बना के ऑल आउट हो गई। न्यूजीलैंड की तरफ से Tim Southee ने तीन विकेट, Trent Boult ने दो विकेट और Mitchell Santner ने तीन विकेट लिया और न्यूजीलैंड ये मैच 89 रन से जीत गई। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।